सो हलो गाइस वल्कम बैक टू दे चैनेल आज हम लोग का टॉपिक है कि वीच पोकेमोन टेनर आरी हो मतलब आप एनीमे से कौन से पोकेमोन टेनर की तरह लगते है तो ये आज का वीडियो टॉपिक बड़ा ही मस्त है अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइ आपको मिलता रहे और कमेंट बॉक्स में बताना कि आप कौन से टेनर हो और आपने की सब कोस्टेन का जवाब कैसा दिया तो छोटे से इंट्रों के साथ वीडियो को शुरू करते है तो पहला कोस्टेन है So, which regress is your favorite? A. Hoenn, B. Callos, C. Sinnoh या फिर D. Kanto तो अगर आपने hoenn को चुना तो आपके होगे 30 points और अगर आपने चुना है कालोस को तो आपको मिलेंगे 100 points अगर आपनें सिनो को चुना तो आपके होगे 50 points और आखिर में अगर आपने चुना है कांटो को तो आपको मिलेंगे 10 पॉइंट्स इन सब पॉइंट्स को लास्ट में एड़ अप्ट कर ली जिएगा किकि उससे आपका फाइनल रेजल्ट निकलेगा तो हम लोगों का धूसरा सवाल है विच अपने चुना है मेगा रेक्वार्स आखक तो आपको मिलेंगे 50 पॉइंट्स अगर आपने चुना है मेगा चारिजर्ड एक्स अन वाई को तो आपको मिलेंगे 10 पॉइंट्स अगर आपकी चॉइस थी क्लाइमर गाउदान और कायोबर्स तो आपको मिलेंगे 30 पॉइंट्स और आखिर में अगर आपने चिना है जाईगाट कम्प्लीट को तो आपको मिलेंगे फूड़े के फूड़े 100 पॉइंट्स तो हमारा अगला क्रिस्टेन है विच अपडिस इस या फेबरेट पॉइंट्स ए जो निंजा, बी चारिजाट, सी सक्टाइल या पी दी हमारा सब का प्यारा पिकचूर तो अगर आपने चुनाठा गुणिंग जाको तो आपको मिलेंगे फूड़े 100 पॉइंट्स अगर आपने चुनाठा चारिजाट को तो आपके टोटल में 50 पॉइंट्स और एड़ होंगे अगर आपकी चोईस के सक्टाइब तो आपको मिलेंगे 30 पॉइंट्स और आखिर में अगर आपने चुना था की कचुको तो आप को मिलेंगे 10 पॉइंट अब हमारा अगला क्वेश्चेन है Which of these is your favorite battle? Ash vs. Alana, Ash vs. Paul, Ash vs. Harrison या फिर Ash vs. Tyson तो अगर आपने चुना है Ash vs. Alana बैटल को तो आप को मिलेंगे 100 पॉइंट अगर आपने चुना Ash vs. Paul बैटल को तो आप को मिलेंगे 50 पॉइंट और अगर आपने चुना है Ash vs. Harrison बैटल को तो आप को मिलेंगे 10 पॉइंट और आखिर में अगर आपने चुना है Ash vs. Tyson बैटल को तो आप को मिलेंगे 30 पॉइंट और हमारा इस वीडियो का आख्री क्वेश्चन है विच आप दिज़ फेवरेट पोकेगल्स कोकिमॉन A. सरीनाज ब्रेक्सन B. डॉन स्पिपलप C. मेज ब्रेजिकन या फिर D. मिस्टी स्टोगटिक तो अगर आपने चुना है सरीनाज ब्रेक्सन को तो आपको मिलेंगे 50 पोईंट अगर आपने चुना है डॉन स्पिपलप को तो आपको मिलेंगे 100 पोईंट और अगर आपने चुना है मेज ब्रेक्सन को तो आपको मिलेंगे 10 पोईंट आखिर में अगर आपने चुना है मिस्टी इस्टोगेटिक को तो आपको मेनेगे टीज पॉइंट और फाइनली हमने हमारे सारे कॉस्चन्स पूड़े कर लिए है अपके सारे पॉइंट करके टोटल बनाके रखो कुछी अभी टाइम है रेजर्ड का ओ ये अगर आपके पॉइंट से 50 से 150 के अंदर तो अगर आपके पॉइंट से 250 के अंदर है तो और अगर आपके पॉइंट से 226 से 320 तक है और अगर आपके पॉइंट से 321 से 410 के अंदर और आखिर में अगर आपके पॉइंट से 411 से लेकर 500 के अंदर और हमारी वीडियो अज यही पर खतम होती है अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो चैनल को सबस्क्राइब करो और इस वीडियो आपके सारे poké par Nancy ko share करो जैसे कि वो जान सके कि वो कौन सा Pokémon trainer है मैं मुझे comment box में बताओ कि आप कौन सा Pokémon trainer बने और आपने सब question का जब आप कौन सा दिया यह मुझे comment box में बताओ ठीके तो आज हम यही पर चलते है चानेल को subscribe ने बिल्कुल भी मत बूरना तो आज के लिए बाई बाई एंड पीस आउट